हेलो बच्चो, वेलकम बैक आन मैं यूटूब चैनल और आज हम सीखने वाले हैं क्या हम सीखेंगे यहाँ पर जोड, घटाओ, गुणा और भाग को अंग्रेजी में क्या कहते हैं यह आज हम इस वीडियो के इंदर सीखने वाले हैं बहुत सिंपल दरीगे सीखेंगे और भी कई सब्द हम यहाँ पर सीखने वाले हैं तो चलिए सबसे पहला हमारा सब्दा यहाँ पर जोड, जोड को इंग्लिस में क्या कहते हैं ठीक है तो बच्चो आपको याद रखना है जोड को इंग्लिस में कहते हैं एडिशन ठीक है जोड को इंग्लिस में क्या कहते हैं एडि जोड को sum भी बोलते हैं, तो आप याद रखना, ठीक है, दूसरा नाम इसका क्या है, sum, गटाना को हम sum की जगे क्या बोलते हैं, minus भी बोलते हैं, ठीक है, minus चिन्न का नाम होता है, minus भी करते हैं, ठीक है, यहां तक clear हो गया, तीसरा आता है, यहां पर गुणा, गुणा को में कहते हैं, multiplication, multiplication, ठीक है, हो गया, जोड को addition कहते हैं, गटाना को subtraction कहते हैं, गुणा को क्या कहते हैं, multiplication कहते हैं, ठीक है, और इसको गुणा को एक और चीज़ बोलते हैं, यह आपको याद रखना हैं, बच्चो, गुणा को एक और बोलते हैं, वो बोलते हैं, प्रोड़ तो याद रखना, प्रॉडक्ट भी बोलते हैं, ठीक है? तो प्रॉडक का मतलब क्या होता है? गुणा होता है, जब भी इस तरीको नििसान का इस में भाग का निसान होता है, अब भाग को क्या बोलते हैं, तो भाग को इंगलिस हम बोलते हैं, division, division, भाग को क्या बोलते हैं, division clear हो गया, उसके बाद आता है, प्रतिशत, प्रतिशत को क्या बोलते हैं, तो प्रतिशत को बोलते हैं, बच्चो, percentage, ठीक है, प्रतिशत को क्या बोलत संठेस बोलते हैं और इसका जू निशान होता है इसका चिन होता है बच्ए वह R-A-T-I-O ratio अनुपाथ ठीक है? अनुपाथ का चिन्न होता है यह लिज़ा मैं लिख दियता हूँ यहाँ पर इस तरीके से दो बिंदिया बनी होती है ठीक है? यह क्या है? अनुपाथ का निसान होता है उसके बाद आता है समानुपाथ समानुपात को इंगलिस में क्या बोलते हैं तो समानुपात को बोलते हैं प्रपोर्शन ठीक है याद रखना उसके बाद रता है ब्याज ब्याज को इंगलिस में क्या बोलते हैं बताइए तो आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है कि ब्याज को इंगलिस में क्या बोलते हैं तो चलिए अगर आपको वीडियो पसंद आ गया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पर नए उते चैन को सस्काइब कर देते हैं मिलते एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए जैह हिंदु बंदे मातरम